तो आपका बजट है 45,000, आपको चाहिए एक बहुत ही बेहतरीन लैपटॉप जिसको यूज करोगे आप आपके ऑफिस वर्क के लिए, आप आपके programming वर्क करना चाहते हो, कोडिंग के लिए, स्टडी पर्पस, एंटरटेनमेंट के लिए, हल्के फुल्के आप लोग जो है छोटे मोटे वीडियोस यूट्यूब के लिए एडिट करना चाहते हो, वो सब भी इन कुछ लैपटॉप्स के अंदर कर पाओगे। तो उसी के ऊपर बात करेंगे, तो लास्ट तक वीडियो को देखना, तो आपके लिए बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो चलिए केक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं fresh updates. करने अच्छा लगता है तो लाइक जरूर प्रेस करना, दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। नए हो चैनल पे तो नीचे सब्सक्राइब कर रेड बटन प्रेस करो, साइड में जो घंटी है वो भी प्रेस करना ताकि कोई भी अपडेट आप फ्रेश अपडेट से मिस ना करें। तो देखो 45,000 आप लोग पे कर रहे हो, अच्छा खासा ही अमाउंट है, बट आप जो एक्सपेक्टेशन लगाते हो ना वो बहुत ज्यादा ऊंचा हो जाता है। तो यहाँ पे कुछ चीजें हैं जो पहले आप लोग जान लेना, उसके बाद जो है ये वीडियो आगे देखना। कुछ भी लेना है तो नीचे लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर चेकआउट कर सकते हो। टाइम स्टैम्प मिल जाएगा, टाइम स्टैम्प से भी आप लोग आगे जा सकते हो। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें मैं शेयर करने वाला हूँ, तो फर्स्ट पार्ट तो देख ही लो। तो देखो यहाँ पे फर्स्ट बात आती है सीपीयू की। तो सीपीयू देखो यहाँ पर i3 की 11 जनरेशन मिल जाएगी 45,000 के बजट के अंदर। एक ही लैपटॉप है लिस्ट के अंदर जहां पे आप लोगों को i5 की 10 जनरेशन मिलेगी, और जो AMD की तरफ से सीपीयू है वहां पर Ryzen 5 3500U आप लोग को मिल जाएगा। उससे नीचे भी एक दो लैपटॉप्स है, बट वो स्पेसिफिक ब्रांड से है, इसीलिए वहाँ पे थोड़ा कॉन्फ़िगरेशन कम मिलता है। बट यहाँ पे आप लोग को Ryzen 5 3500U के साथ जाना चाहिए, और इंटेल की तरफ से i3 की 11 जनरेशन इन 2021 लेना चाहिए। तो अभी बात करते हैं रैम की। तो रैम यहाँ पे देखो यार आठ जीबी की मिल जाती है, जिसको आप लोग फर्दर कुछ लैपटॉप्स में अपग्रेड कर सकते हो, कुछ है जो फिक्स्ड है जिसको आप लोग अपग्रेड नहीं कर सकते। स्टोरेज ज्यादातर मैंने SSD के साथ ही सिलेक्ट किया है, और इसके साथ कॉम्बो स्टोरेज भी हो सकता है, बट ज़्यादातर SSD में ही आप लोग को ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल मिलेगा। और ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें, सब विंडोज़ का ही लैपटॉप है, विंडोज़ 10 आप लोग को देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे बात करें बैटरी लाइफ की, तो जितने भी लैपटॉप है लगभग पाँच घंटे के अबव भी बैटरी लाइफ देता है। कुछ एक्सेप्शन है जहां पर आप लोग आठ घंटे तक भी बैटरी लाइफ मिल सकता है। अभी बात करते हैं डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले देखो यहाँ पे ज्यादातर लैपटॉप जितने भी लैपटॉप है सब यहाँ पे फुल एच डी रिजोल्यूशन वाली डिस्प्ले है। किसी का साइज फोर्टीन इंच है, किसी का साइज फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच है। तो एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो कमेंट सेक्शन में नीचे पिन कमेंट में आप लोग को लिंक मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन जरूर करना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा, वहां से भी जाकर ज्वाइन कर सकते हो। अगर लिंक काम ना करे तो सर्च करना fresh updates, आपको मेरा ग्रुप मिल जाएगा। पहला लैपटॉप जो लिस्ट में है वो है आसूस की तरफ से ASUS VivoBook Ultra 14। ये बहुत ही अच्छा एक लैपटॉप है आसूस की तरफ से, जिसका कॉन्फ़िगरेशन भी मुझे अच्छा लगा, डिजाइन फैक्टर भी बहुत अच्छा है, इसका बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ही बेहतरीन है, अपग्रेड ऑप्शन सारे हैं, तो कोई भी झंझट लेने की जरूरत नहीं। अगर मैं यहाँ पे सीपीयू की बात करूँ तो सीपीयू यहाँ पे इलेवन जनरेशन की i3 की triple one five G four दिया गया है, और यहाँ पे आप लोग स्पीड देख पा रहे हो वन पॉइंट सेवन गीगाहर्ट्ज की बेस क्लॉक है, फोर पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज की आप लोग को बूस्ट क्लॉक मिलती है। इंटेल की यूएचडी ग्राफिक्स है, साथ ही साथ यहाँ पे आठ जीबी की रैम है जिसको अपग्रेड किया जा सकता है। डिस्प्ले फोर्टीन इंच की है, H D I P S anti glare display है, forty five percent N T S C के साथ आता है, तो कलर रिप्रोडक्शन ठीक ठाक होने वाली है, उतनी ज़्यादा हाई क्वालिटी आप लोगों को कलर रिप्रोडक्शन नहीं मिलेगी, बट 1080 पिक्सल है, 14 इंच साइज है, तो आपको अच्छा ही रिप्रोड्यूस करके देगा ये।
उसके बाद स्टोरेज पाँच सौ बारह जीबी की एम डॉट टू की P C I N V M S D है, साथ ही साथ एडिशनल स्टोरेज ऑप्शंस के लिए स्लॉट है जिस पे आप लोग फर्दर अपग्रेड भी कर सकते हो। बैटरी के मामले में 42 वाट आवर की बैटरी है, थ्री सेल की बैटरी अप टू फाइव आवर्स यहाँ पे बैकअप आप लोग को दे देगा ये लैपटॉप। नेटवर्क के मामले में वाईफाई ब्लूटूथ सब है, पोर्ट सारे हैं, थ्री पॉइंट टू की पोर्ट चाहिए, यूएसबी टू पॉइंट ओ एक टाइप सी की पोर्ट है, एच डी एम आई की पोर्ट है, थ्री पॉइंट फाइव एम की जैक है और कार्ड रीडर वगैरह भी इस लैपटॉप के अंदर देखने को मिल जाती है। फिंगरप्रिंट सेंसर भी यहाँ पे मौजूद है जिसकी मदद से आप लोग आपके लैपटॉप को सिक्योर रख सकते हो और टच पैड के अंदर ही वो इनबिल्ट है तो कोई भी दिक्कत नहीं है, बहुत ही स्मूथ काम करता है, आसूस की तरफ से है। और यहाँ पे आप लोग को बैकलिट कीबोर्ड देखने को मिल जाती है जो बहुत ही अच्छी, अगर programming वगैरह करना चाहते हो तो इस लैपटॉप की मदद से आप लोग कर पाओगे। साथ ही साथ जो है वेबकैम इसके साथ इनबिल्ट आ जाता है। तो ये आसूस की तरफ से ASUS VivoBook Ultra 14 देख सकते हो, ये भी अंडर 45,000 आप लोग को मिल जाएगा। अगला जो है वह डेल की तरफ से, बहुत लोग पूछते हैं डेल का लैपटॉप जरूर बताना। ये रहा डेल का लैपटॉप, उतना ज्यादा डेल का ऑप्शन नहीं है। यहाँ पे एक राइजन थ्री का ऑप्शन है जो नीचे लिस्ट कर दूंगा, वो मत ही लो, वही बेटर है। बट राइजन फाइव का एक ऑप्शन मिला जो मुझे अच्छा लगा तो मैंने लिस्ट किया यहाँ पर, जो है Dell Vostro three four zero five. यहाँ पे अगर बात करें सीपीयू की, Ryzen five thirty five hundred U CPU है, टू पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे बेस क्लॉक है और थ्री पॉइंट सेवन गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे बूस्ट क्लॉक मिल जाती है। ग्राफिक्स यहाँ पे एएमडी की वेगा एट की ग्राफिक्स है जो बहुत ही बेहतरीन ग्राफिक्स है। मेमोरी आठ जीबी की D D R four RAM है जो फर्दर अपग्रेडेबल है। डिस्प्ले फोर्टीन इंच की आप लोग को full H D anti glare W V A display मिलती है, I P S display नहीं है यहाँ पर। तो यहाँ पर भी आपको दोस्तों 45% की एन टी एस सी देखने को मिलती है, 1080 पिक्सल की रिजोल्यूशन के साथ आता है, तो फुल एच डी है तो कोई झंझट नहीं होगा। स्टोरेज के मामले में पाँच सौ बारह जीबी की यहाँ पर भी दोस्तों एम डॉट टू की N V M E S S D use की गई है। बैटरी 43 वाट आवर की है, पाँच घंटे की बैटरी लाइफ यहाँ पर भी मिल जाएगी आप लोग को। और दो आप लोग को थ्री पॉइंट ओ की पोर्ट, एक आप लोग को यूएसबी टू पॉइंट ओ की पोर्ट मिलती है, कार्ड रीडर स्लॉट है, थ्री पॉइंट फाइव एम की जैक मिल जाती है, विंडोज टेन होम इसके साथ आ जाता है और वेट इसकी लगभग वन पॉइंट सेवेंटी के जीज के आसपास है। और साथ ही साथ सारे जितने भी फीचर्स होती है वेबकैम वगैरह वो तो है ही है। और इस वाले लैपटॉप का भी प्राइस दोस्तों अंडर 45,000 है। अगर पसंद आता है डेल की तरफ से कोई लैपटॉप चाहते हैं तो ये सजेस्ट मैं करूंगा, जो अच्छा खासा परफॉर्मेंस आप लोगों को दे देगा। क्वाड कोर की प्रोसेसर है तो प्रोसेसिंग पावर भी अच्छी मिलेगी और परफॉर्मेंस में आप लोगों को कोई भी लैग दिखाई नहीं देगा उतना। तो डेल के साथ अगर कोई ऑप्शन चाहते हैं तो ये चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों अगला जो है वह एचपी की तरफ से। एचपी की तरफ से दो लैपटॉप्स है, एक है HP fifteen S F Q two zero seven two T U model number है। सीपीयू की बात करें यहाँ पे I three triple one five G four की प्रोसेसर मिलती है जो कि वन पॉइंट सेवेंटी गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे बेस क्लॉक है, boost clock four point ten gigahertz की है। ग्राफिक्स यहाँ पे इंटेल की U S D six twenty मिल जाती है और रैम यहाँ पे आठ जीबी की D D R four two triple six megahertz की रैम है। जो 15.6 इंच की आप लोगों को full H D anti glare display मिल जाती है 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ, टू फिफ्टी निट्स की ब्राइटनेस है, forty five percent N T S C support करता है। और स्टोरेज के मामले में यहाँ पे आप लोगों को पाँच सौ बारह जीबी की एस एस डी मिल जाती है। तो बैटरी के मामले में 41 वाट आवर की यहाँ पे बैटरी है, थ्री सेल बैटरी जिसका बैटरी बैकअप पाँच घंटे से ज़्यादा होता है। उसके बाद नेटवर्क की बात करें तो वाईफाई फाइव और ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ओ की सपोर्ट है। तो पोर्ट्स के मामले में यहाँ पे USB 3.2 टाइप सी की एक पोर्ट, दो आप लोग को USB 3.0 की पोर्ट, कार्ड रीडर की पोर्ट, 3.5 mm की जैक मिल जाती है। वेट इसकी लगभग 1.70 केजी के आसपास है। और फीचर्स की बात करें इसके अंदर आप लोग को एलेक्सा देखने को मिल जाता है, एलेक्सा की सपोर्ट है, साथ ही साथ विंडोज 10 होम है, वेबकैम भी इसके साथ मिल जाता है। इसका भी प्राइस लगभग आप लोग को 45,000 के आसपास ही देखने को मिलता है। अगला जो है ये है HP 15S जिसका F R two double zero six T U इसका मॉडल नंबर है। तो यहाँ पर भी सारे स्पेसिफिकेशन जो प्रीवियस लैपटॉप में था वही है, बट यहाँ पे एलेक्सा का सपोर्ट नहीं है, यही डिफरेंस है। इसका भी प्राइस लगभग 43,000 44,000 के आसपास आप लोग को देखने को मिलेगा, जिसको आप लोग कंसिडर कर सकते हो। ये दो HP की तरफ से लैपटॉप थी जो आप लोग खुद देख सकते हो, आपको जो भी पसंद है वो ले सकते हो। कॉन्फ़िगरेशन तो सेम ही है, सिर्फ एलेक्सा की सपोर्ट वही एक डिफरेंस था जो मैंने आप लोग को बता दिया, तो आप लोग वाइजली जो है चूज कर सकते हो। नेक्स्ट जो है वो लेनोवो की तरफ से Lenovo IdeaPad S145, ये वाला जो है Ryzen 5 के क्वाड कोर CPU के साथ आता है, 3500U और 2.1 गीगाहर्ट्ज़ की बेस क्लॉक और 3.7 गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे बूस्ट क्लॉक मिलती है। AMD Vega 8 की ग्राफिक्स से आठ जीबी की यहाँ पे रैम मिलती है। रैम यहाँ पे लोचा है, फोर प्लस फोर जीबी है, मतलब फोर जी बी इनबिल्ट है जिसको आप लोग रिमूव नहीं कर सकते, बट फोर जी बी एडिशनल जो है उसको आप लोग रिमूव करके वहां पे आप अपग्रेड कर सकते हो, बट जो फोर जी बी है उसको आप लोग को रिमूव करना होगा, ये एक कैच है। उसके बाद 15 इंच की आप लोग को यहाँ पे full H D I P S anti glare display मिल जाती है 15.6 इंच की, और यहाँ पे 1920 बाई 1080 की रिजोल्यूशन के साथ आता है, 45% एन टी एस सी यहाँ पर भी है। और यहाँ पे P C I S S D जो है यूज़ किया गया है, जो कि पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी है, और बैटरी 35 वाट आवर की है, तो लगभग आप लोग को up to max to max पाँच घंटे की नॉर्मल टास्क में बैटरी लाइफ दे देगा। पोर्ट्स के मामले में दो थ्री पॉइंट ओ की पोर्ट, एक टाइप सी की पोर्ट, थ्री पॉइंट फाइव एम की जैक है, कार्ड रीडर है। तो वेट यहाँ पर 1.85 केजी के आसपास मिल जाएगा। फीचर्स की बात करें विंडोज 10 होम इसके साथ आ जाता है और वेबकैम की सपोर्ट भी है, और इसका प्राइस भी लगभग 45,000 के आसपास रिवॉल्व करता है। तो आप लोग अगर चाहिए लेनोवो की तरफ से ये वाला ऑप्शन भी चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों MI की तरफ से MI नोटबुक का जो नया लैपटॉप आया है IC एडिशन, उसका मतलब है इंटीग्रेटेड कैमरा, वेबकैम इसके साथ इंटीग्रेटेड है, तो इसीलिए IC लिखा गया है हाइप के लिए। बट यहाँ पे CPU जो यूज किया गया है वो है इंटेल की तरफ से I five one zero two one zero U, one point six gigahertz की बेस क्लॉक और फोर पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ की बूस्ट क्लॉक मिलती है। ग्राफिक्स इंटेल की यू एस डी सिक्स ट्वेंटी मिल जाएगी। आठ जी बी की D D R four RAM है जो आप लोग अपग्रेड नहीं कर सकते। फोर्टीन इंच की आप लोग को full H D I P S display मिल जाती है जिसका one seventy eight degree viewing angle है और बहुत ही अच्छी यहाँ पे कलर रिप्रोड्यूस भी कर देता है। Forty five percent N T S C है, बट कलर रिप्रोडक्शन जो है इस लैपटॉप की बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। बैटरी 46 वाट आवर की 3 सेल की बैटरी है, लगभग 10 घंटे के आसपास क्लेम करता है, बट 60 घंटे आराम से चल जाता है। और उसके बाद वाईफाई 5, ब्लूटूथ 5.0 की सपोर्ट है। दो आप लोगों को 3.1 की यूएसबी मिलती है, एक 2.0 की यूएसबी, HDMI port, 3.5 mm की जैक, कार्ड रीडर, ये सारी चीज़ें मिल जाती है। वेट बहुत ही कम है, 1.50 केजीज के आसपास वेट है।
और फीचर्स की बात करें विंडोज़ 10 होम वेबकैम दोनों चीज़ें इस बार इसके साथ ही है, एडिशनल कुछ चीज़ें नहीं चाहिए, डायरेक्टली इसके अंदर ही इंटीग्रेटेड वेबकैम दिया गया है। और प्राइस इसकी 45,000 के अंदर आप लोग को मिल जाएगा। इस तो एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पर ना ही आप लोग रैम को अपग्रेड कर सकते हो, ना ही स्टोरेज जो टू फिफ्टी सिक्स जीबी का है वो अपग्रेड कर सकते हो, तो ये एक चीज़ है। और कोई भी बैकलिट कीबोर्ड इसके साथ देखने को नहीं मिलता है। तो अगर आई फाइव का टेन जनरेशन आपको चाहिए तो ये वाला लैपटॉप आप लोग कंसीडर कर सकते हो। अगला जो है सबसे लाइट वेट लैपटॉप इस लिस्ट में अगर है तो यही है, 1.3 केजीज की वेट के साथ आता है। यह है एमएसआई की तरफ से एमएसआई मॉडर्न 14। इसका जो वर्जन है ये है आई थ्री की टेन जनरेशन के साथ। तो देखो यहाँ पे टेन जनरेशन मिल रहा है, बट यहाँ पे बहुत ही लाइट वेट लैपटॉप है, इसलिए मैंने इसको सिलेक्ट किया। साथ साथ बैकलिट कीबोर्ड भी है तो बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस भी देगा। तो यहाँ पे जो प्रोसेसर है आई थ्री की ten generation one zero one one zero U है, टू पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज़ की बेस क्लॉक और फोर पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज़ की यहाँ पे बूस्ट क्लॉक मिलती है। ग्राफिक्स की इंटेल यूएसडी की ग्राफिक्स है इंटीग्रेटेड, और यहाँ पे एट जीबी की D D R four RAM है, फोर्टीन इंच की आप लोगों को full H D I P S anti glare display मिल जाती है, forty five percent N T S C के साथ आता है, one zero eight zero P की रिजोल्यूशन इसके साथ मिलता है। स्टोरेज की बात करें पाँच सौ बारह जीबी की N V M E S S D storage मिल जाती है, तो आपको बहुत ही फास्ट परफॉर्मेंस देगा। बैटरी फिफ्टी टू वाट आवर की थ्री सेल की बैटरी है, अप टू टेन आवर्स क्लेम कर रहा है, बट टेन आवर्स नहीं मिलता है, सात आठ घंटे तक लगभग चल जाता है ये लैपटॉप। वाईफाई ब्लूटूथ दोनों यहाँ पे अवेलेबल है। पोर्ट्स के मामले में थ्री पॉइंट ओ की टाइप सी की एक पोर्ट, दो आप लोग को टू पॉइंट ओ की पोर्ट, एच डी एम आई की पोर्ट, थ्री पॉइंट फाइव एम के जैक, कार्ड रीडर, सारी चीजें यहाँ पे मिल जाती है सिवाय आर जे फोर्टी फाइव के। और यहाँ पे फीचर्स की बात करें तो बैकलिट कीबोर्ड है, मिलिट्री ग्रेड रेटिंग है, तो ये बहुत ही रगड लैपटॉप होने वाला है। साथ साथ वेबकैम के सपोर्ट भी है, वेबकैम इसके अंदर इनबिल्ट है। तो ये वाला लैपटॉप आपको अराउंड फोर्टी थ्री थाउजेंड मिल जाएगा। तो अगर एक लाइट वेट लैपटॉप चाहते थे, कैरी करना है आप लोग को, बहुत ट्रैवल वगैरह करते हो, तो ये एक बहुत ही अच्छा लैपटॉप है। अगर आप लोग programming वगैरह भी करना चाहते हो तो इस लैपटॉप से कर पाओगे। बैकलिट कीबोर्ड भी है, साथ साथ ट्रैवल करना चाहते हो, ऑफिस वर्क के लिए चाहते हो, तो ये लैपटॉप बहुत ही अच्छा है, आप लोग इसके साथ जा सकते हो। तो अगला जो है वो है ई सीरीज लैपटॉप जो नया रिसेंटली लॉन्च हुआ था विद Ryzen five thirty five hundred U. तो यहाँ पर जो सीपीयू है ये Ryzen five thirty five hundred U है ऑब्वियसली, और उसके बाद वेगा एट की ग्राफिक्स मिलती है, आठ जीबी की रैम है, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच की full H D I P S anti glare display मिल जाती है जिसका रिजोल्यूशन टेन एट्टी पिक्सल की है, फोर्टी फाइव परसेंट एनटीएससी मिलती है इसके साथ, स्टोरेज पाँच सौ बारह जीबी की SSD का स्टोरेज है, ये एनवीएमई SSD है तो बहुत ही फास्ट परफॉर्मेंस देगा। फोर्टी टू वाट आवर की हमें बैटरी है, थ्री सेल की बैटरी, क्लेम कर रहा है कि सात घंटे तक बैटरी लाइफ देगा, बट पाँच छह घंटे ही बैटरी लाइफ आप लोग को देगा। पोर्ट्स यहाँ पे दो थ्री पॉइंट ओ की पोर्ट, एक टाइप सी की पोर्ट है, H D M I port, three point five M के जैक, कार्ड रीडर वगैरह मिल जाती है इसके साथ। और वेट इसकी वन पॉइंट सेवेंटी सेवन के जी के आसपास है। विंडोज टेन होम मिलता है, वेबकैम है और बैकलिट कीबोर्ड है इसके अंदर। तो फोर्टी सेवन इसका प्राइस है, तो ऑफर्स में ये 45,000 के अंदर आता है, तो इसीलिए मैंने इसको लिस्ट किया। आप लोग इसको एक बार चेकआउट करना। अगर वायो की तरफ से कोई लैपटॉप चाहते थे तो ये वाला वायो की ई सीरीज लैपटॉप एक अच्छा ऑप्शन है टू गो विद। उसके बाद लास्टली जो लैपटॉप लिस्ट में है वो है अवीटा की तरफ से अवीटा लीबर सीरीज की वी फोर्टीन। और यहाँ पे ये वाला लैपटॉप जो है एक लौता लैपटॉप है जो इतना पावरफुल प्रोसेसर के साथ आता है, जो कि AMD की Ryzen 7 3700U के साथ आता है, जिसका बेस क्लॉक 2.30 गीगाहर्ट्ज से लेकर 4 गीगाहर्ट्ज तक है, तो बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस देगा। तो यहाँ पे ग्राफिक्स की बात करें, AMD Radeon Vega 10 की ग्राफिक्स मिल जाती है। मेमोरी यहाँ पे आठ जीबी की DDR4 RAM है, 14 इंच की आप लोग को full HD anti glare display मिलती है, 45% एंटी एससी के साथ आता है। और यहाँ पे स्टोरेज के मामले में पाँच सौ बारह जीबी की NVMe SSD मिल जाती है। बैटरी की बात करें तो 37.6 वाट आवर की बैटरी है, छह सेल की बैटरी है, अप टू एट आवर्स की यहाँ पे बैकअप क्लेम कर रहा है, पर पाँच घंटे मिले वही बहुत है। और उसके बाद जो है पोर्ट के मामले में 3.0 की पोर्ट, 2.0 की पोर्ट, टाइप सी की एक पोर्ट है, HDMI की पोर्ट मिलती है, 3.5 mm के जैक, कार्ड रीडर, सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है। और वेट की बात करें 1.25 केजीज की वेट है, तो बहुत ही लाइट वेट है। साथ ही साथ फिंगरप्रिंट रीडर है, बैकलिट कीबोर्ड मिल जाती है, विंडोज 10 होम मिलता है और वेबकैम इसके अंदर प्रीबिल्ट है। तो इसकी प्राइस दोस्तों 43,000 के आसपास आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो एक लौता लैपटॉप है विद Ryzen 7 3700U। तो अगर आप ट्रस्ट करते हो अविटा पे और अविटा का लैपटॉप लेना पसंद करोगे, आपके सामने केयर वगैरह है तो आपको कोई झंझट नहीं, तो ले सकते हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, मैं उतना रेकमेंड नहीं करता हूँ। दूसरे लैपटॉप जो है उसके साथ जाओगे तो ज़्यादा फ्यूचर प्रूफ रहोगे। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया, पसंद आए तो लाइक ज़रूर प्रेस करना, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। नए हो चैनल पे तो नीचे सब्सक्राइब का रेड बटन प्रेस करो, साइड में जो घंटी है वो भी प्रेस करना ताकि कोई भी अपडेट आप fresh updates से मिस ना करे। तो लास्टली कहना चाहूँगा, अगर कोई भी लैपटॉप पसंद आता है तो नीचे इसका बेस्ट बाय लिंक है, जाकर वहां से परचेस कर सकते हो। अगर परचेस करते हो तो चैनल को थोड़ा सपोर्ट मिलेगा और पुराने वीडियोस को जाकर जरूर चेकआउट करना। मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe, bye bye.